नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। सिख धर्म में, सिख मजहब में, सिख राजनीति में तनखैया शब्द आपने जरूर सुना होगा। तनखैया का लिटरल मीनिंग होता है समाज से बहिष्कृत करना, यानी आपको समाज से बाहर कर देना। लेकिन सिख समाज में तनखैया का बहुत बड़ा महत्व है और इस परंपरा को, खालसा की परंपरा को शुरू किया सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी ने, और तनखैया की परंपरा तभी से शुरू हुई है। तो पहले तो ये समझ लीजिए कि तनखैया जिस व्यक्ति को घोषित किया जाता है उसको करना क्या पड़ता है। तनखैया घोषित करने का मतलब है कि आपको समाज से बहिष्कृत किया जा रहा है, आप आइए, अकाल तख्त पर माफ़ी मांगिए और उसके बाद प्रायश्चित कीजिए। केवल माफ़ी से काम नहीं चलेगा। तो प्रायश्चित में क्या करना होता है? प्रायश्चित में आपको माफ़ी के बाद फिर गुरबानी का पाठ करना पड़ता है, कड़ाह प्रसाद जो है वो बांटना पड़ता है बनाकर, और उसके साथ साथ सेवा करनी पड़ती है। तब अकाल तख्त के ग्रंथी तय करते हैं कि आपको माफ़ी दी जाए या नहीं। अब गुरु गोविंद सिंह ने इस परंपरा को शुरू किया तो उनको इसकी परीक्षा लेने का ध्यान में आया। 1707 ईस्वी में राजस्थान में दादू द्वारा समाधि पर गए और वहां तीर निकाल लिया। ये सिख कोड के खिलाफ था जो उन्होंने ही बनाया था। 5 सिख आ गए। वो परीक्षा लेना चाहते थे कि मैंने जो ये शिक्षा दी है उसका असर कितना हुआ है। अब गुरु गोविंद सिंह ने ऐसा किया, सिख कोड के खिलाफ व्यवहार किया, तो फिर सवाल यह है कि उनके खिलाफ एक्शन लेने की हिम्मत कौन जुटाए। लेकिन उन्होंने देखा कि 5 सिख युवक जो है आ गए और कहा कि आपने सिख कोड का उल्लंघन किया है, सिख धर्म की परंपरा का उल्लंघन किया है, आपको क्षमा मांगनी पड़ेगी, आपको कड़ाह प्रसाद जो है बांटना पड़ेगा। गुरु गोविंद सिंह इससे बहुत प्रसन्न हुए कि उनकी शिक्षा का असर हुआ है और उन्होंने कड़ाह प्रसाद बांटा, सेवा भी की। तो तब से ये परंपरा चली आ रही है। लेकिन सामान्य लोगों, सामान्य सिखों के लिए इसका प्रभाव अलग होता है। जो लोग राजनीति के क्षेत्र में हैं उन पर इसका प्रभाव अलग पड़ता है। तो जो तनखैया घोषित हो जाते हैं ये सब तो करना ही पड़ता है। वो जब तक तनखैया हैं तब तक वो स्वर्ण मंदिर में तो अरदास कर सकते हैं, लेकिन अकाल तख्त पर अरदास करने की मनाही होती है। तो इसलिए कोई सिख, खास तौर से अगर वो राजनीति में है या सार्वजनिक जीवन में है, तो वो कभी नहीं चाहता कि उसको तनखैया घोषित किया जाए।
और आपको बता दें कि इसमें कोई भेदभाव नहीं होता। मैंने गुरु गोविंद सिंह जी का उदाहरण दिया। सिखों के सबसे पहले महाराजा हुए महाराजा रणजीत सिंह। 1802 में उनको तनखैया घोषित कर दिया। अकाल तख्त के ग्रंथियों ने मीटिंग की और तय किया कि उनको जो है तनखैया घोषित किया जाए। क्यों? उन्होंने एक मुस्लिम नर्तकी से विवाह कर लिया था। तो उनको जो सजा सुनाई गई, आपको सुनकर आश्चर्य होगा कि अपने मजहब के पहले महाराजा को और महाराजा रणजीत सिंह का प्रभाव कितनी दूर तक था, कितना बड़ा था, उनकी शक्ति क्या थी, ये सब आपको मालूम है। उनको सजा सुनाई गई कि वो स्वर्ण मंदिर में आए, क्षमा मांगे, उसके अलावा उनको खंभे से रस्सियों से बांध दिया गया और कोड़े मारे जाएंगे। तो कुछ प्रमुख लोगों ने, सिखों ने इसमें हस्तक्षेप किया, कहा कि ये ज़्यादा हो जाएगा। तो उनको कोड़े नहीं मारे गए, लेकिन उनको भी कड़ाह प्रसाद बांटना पड़ा, प्रायश्चित करना पड़ा और तब जाकर उनको माफ़ी मिली। तो आपके मन में एक सवाल उठ रहा होगा कि मैं ये सब किस्सा आपको क्यों सुना रहा हूँ, संदर्भ क्या है, तात्कालिक संदर्भ क्या है? तात्कालिक संदर्भ ये है कि पंजाब के पूर्व उप मुख्यमंत्री और शिरोमणि अकाली दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुखबीर सिंह बादल को अकाल तख्त ने तनखैया घोषित कर दिया है और इस फैसले की घोषणा की अकाल तख्त के जत्थेदार और ग्रंथी ज्ञानी रघबीर सिंह ने। और उन्होंने कहा कि 2007 से 2017 के बीच में जो अकाली दल की सरकार रही, उसने जो काम किए, जो फैसले किए, उस दौरान उप मुख्यमंत्री के रूप में सुखबीर सिंह बादल ने जो फैसले लिए वो सिख धर्म की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाने वाले थे, पंथ की छवि को खराब करने वाले थे। उनको और उनके मंत्रिमंडल के सारे सदस्यों को 15 दिन के अंदर अकाल तख्त के सामने पेश होना होगा, माफ़ी मांगनी होगी। तुरंत सुखबीर बादल का बयान आया कि वो माफ़ी मांगने के लिए तैयार हैं और शनिवार को वो अकाल तख्त पहुंच गए। अब सवाल ये है कि सुखबीर बादल ने माफ़ी मांगने की घोषणा तो कर दी है, लेकिन उन्होंने शिरोमणि अकाली दल के अध्यक्ष पद से इस्तीफा नहीं दिया है। हालांकि एक कार्यकारी अध्यक्ष जरूर नियुक्त कर दिया है, लेकिन इस समय वो एक और संघर्ष में फंसे हैं। उनकी पार्टी में विद्रोह हो रहा है, उनसे अध्यक्ष पद छोड़ने की मांग की जा रही है।
ऐसे में अध्यक्ष पद छोड़े बिना उनको माफ़ी मिलेगी कि नहीं अकाल तख्त से, ये एक सवाल बना हुआ है। और वो अगर पद छोड़े बिना माफ़ी मांगते हैं तो इसका असर सिख समाज में उनकी छवि पर पड़ेगा। और ये कोई मामूली बात नहीं है। ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद ज्ञानी जैल सिंह, बूटा सिंह, सुरजीत सिंह बरनाला सहित कई लोगों को अकाल तख्त ने तनखैया घोषित कर दिया था। तो सुखविंदर सिंह भिंडर को कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त करने के बाद भी सुखबीर बादल की मुश्किलें कम नहीं होने वाली। अब इन जिन लोगों का मैंने बड़े नेता थे ये सिख समाज के, चाहे ज्ञानी जैल सिंह हो, चाहे बूटा सिंह हो या फिर सुरजीत सिंह बरनाला, इनका जिक्र क्यों किया? मैं राजनेताओं की बात कर रहा हूँ। सिख समाज के अब तक के इतिहास में ऐसा देखा गया है कि जिन लोगों को, जिन राजनेताओं को या सार्वजनिक जीवन में जो लोग सक्रिय हैं, उनको अगर तनखैया एक बार घोषित कर दिया गया, उन्होंने माफ़ी मांग ली, उन्होंने सेवा कर ली, कड़ा प्रसाद बांट लिया, मतलब प्रायश्चित कर लिया, उसके बाद भी सिख समाज में वो सम्मान उनको वापस नहीं मिलता जो उससे पहले उनका सम्मान था। समस्या सुखबीर बादल के लिए यही होने वाली है। चाहे ज्ञानी जैल सिंह हो, चाहे आप सुरजीत सिंह बरनाला को देख लीजिए या फिर आप बूटा सिंह को, उनको पद तो ज़रूर मिल गए कांग्रेस पार्टी में या अकाली दल में होने के कारण, लेकिन सिख समाज में उनकी वैसी फॉलोइंग नहीं रह गई। और सुखबीर सिंह बादल और उनकी पार्टी शिरोमणि अकाली दल राजनीतिक अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही है। तथाकथित किसान आंदोलन जो था उसके मुद्दे पर अकाली दल ने, सुखबीर बादल ने खास तौर से नाता तोड़ लिया भारतीय जनता पार्टी से। लंबे समय से दोनों पार्टियों का गठबंधन था, दशकों से, उस नाते को तोड़ दिया। नतीजा ये हुआ कि लोकसभा चुनाव में एक सीट जीती अकाली दल और भाजपा को एक भी सीट नहीं मिली। तब से सुखबीर बादल अपनी पार्टी में अपना अस्तित्व बचाने के लिए अभी तो लड़ रहे हैं कि पार्टी उनके हाथ में बनी रहे। कई लोगों को निकाल चुके हैं, कई लोगों को निकालने वाले हैं, लेकिन बात बनती हुई नहीं दिखाई नहीं दे रही है। अब ये जो फरमान आया है अकाल तख्त का, उनको तनखैया घोषित करने का, कि और 2007 से 2017 के बीच में उनके मंत्रिमंडल के जितने साथी थे उनको भी तनखैया घोषित कर दिया गया है। तो पूरी पार्टी ही सिख समाज की नज़र में उसका कद, उसका रुतबा जो है वो नीचे आ गया है।
sukhbir singh badal अपनी पार्टी की बगावत से, अपनी पार्टी में जो असंतोष है उससे शायद निपट लें, उसका शायद मुकाबला कर भी पाएं, लेकिन अकाल तख्त के इस फैसले के बाद सिख समाज में फिर से अपनी हैसियत बनाना, वैसे भी सुखबीर बादल की स्थिति बहुत ख़राब है। 2007 से 2017 के बीच में जो अकाली दल की सरकार रही, उसका अगर पब्लिक में सबसे उसकी खराब छवि बनी तो वो सुखबीर बादल के कारण। उसका नतीजा ये हुआ कि parkash singh badal जैसा कद्दावर नेता भी अपना विधानसभा चुनाव हार गया। ये जो स्थिति अभी बनी हुई है अकाली दल की, उससे सुखबीर बादल के लिए पार्टी को निकालना बहुत कठिन है। और तनखैया घोषित होने के बाद उनके आगे की राजनीति, अब सवाल यह है कि क्या सुखबीर बादल का राजनीतिक सफ़र खत्म होने वाला है? कहते हैं कि राजनीति में किसी की पॉलिटिकल ऑबिचुरी बहुत जल्दबाजी में नहीं लिखना चाहिए। बहुत से लोग हुए हैं ऐसे उदाहरण हुए हैं। आपको नीलम संजीव रेड्डी का नाम याद होगा, हालांकि सिख समाज से नहीं थे, थोड़ा सा विषयांतर हो रहा है। नीलम संजीव रेड्डी आपको याद होगा कि कांग्रेस के ऑफिशियल कैंडिडेट थे 1969 में राष्ट्रपति पद के लिए। इंदिरा गांधी उनको नहीं चाहती थी, निजलिंगप्पा और उनका जो गुट था वो चाहता था, उन्होंने उम्मीदवार बनवाया। उनका जो है कांग्रेस वर्किंग कमेटी में बहुमत था। इंदिरा गांधी ने एक तरह से रिवोल्ट कर दिया। उन्होंने वीवी गिरी जो निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में खड़े थे उनका समर्थन किया और पूरे देश से अपील की कि अंतरात्मा की आवाज़ पर सांसद राष्ट्रपति चुनाव में वोट दें, यानी पार्टी लॉयल्टी को आप छोड़ दीजिए। और नतीजा ये हुआ, वीवी गिरी राष्ट्रपति का चुनाव जीत गए, नीलम संजीव रेड्डी चुनाव हार गए। उसके बाद 71 में जो हुआ आपको मालूम है, इंदिरा गांधी जिस तरह से आई, नीलम संजीव रेड्डी को लग गया कि अब उनके लिए राजनीति में ज़्यादा कुछ बचा नहीं है। वो अपने गांव, आंध्र प्रदेश के रहने वाले थे, गांव लौट गए। 1977 में जनता पार्टी की सरकार बनी। मोरारजी देसाई और उनके साथियों ने मिलकर उनको उनके गांव से वापस बुलवाया और सीधे राष्ट्रपति बना दिया। तो जो एक तरह से राजनीति से रिटायर होकर गांव में चला गया था, खेती-बाड़ी करने लगा था, वो लौटकर देश का राष्ट्रपति बन सकता है, इसकी कल्पना करना बड़ा मुश्किल था। ये नीलम संजीव रेड्डी के साथ हुआ। ये कोई असंभव बात नहीं है, लेकिन सुखबीर बादल की जो छवि है, उनका जो खास तौर से डिप्टी चीफ मिनिस्टर के रूप में कार्यकाल रहा है, वो इतना बड़ा बैगेज बन गया है पार्टी के लिए कि उस बैगेज के तहत गठबंधन की उनकी साथी दल भाजपा भी दब गई उसके तले, वो भी अभी तक उठ नहीं पाई है। और आज की भाजपा, मैंने पहले भी एक बार कहा था कि आज की भाजपा पुरानी कांग्रेस है। कांग्रेस से ही आए हुए ज़्यादातर लोग वहाँ पर हैं और जो कांग्रेस से आए हैं वो उनमें भी असंतोष धीरे धीरे पनप रहा है। आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ। सुनील जाखड़ प्रदेश अध्यक्ष हैं भारतीय जनता पार्टी के। उनको जिम्मेदारी सौंपी गई कि विजय सांपला जो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं और एससी कमीशन के चेयरमैन रह चुके हैं, चुनाव लड़ चुके हैं, केंद्र में मंत्री रह चुके हैं, वो नाराज़ थे, उनका टिकट काट दिया था पार्टी ने, तो उनको मनाने की जिम्मेदारी सुनील जाखड़ को दी गई। तो मनाने गए तो उन्होंने कहा कि देखो, अपनी पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी में जाओगे, बात चल रही थी दूसरी पार्टी में जाने की, तो तुम्हें पछताना पड़ेगा बाद में, जैसे मैं पछता रहा हूँ। आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी का जो प्रदेश अध्यक्ष है उसके मन में ये बात है, और पंजाब से जो खबरें आ रही हैं उनके मुताबिक ऐसे कई नेता हैं कांग्रेस से आए हुए जो वापस जाना चाहते हैं, या तो कांग्रेस में वापस जाना चाहते हैं या आम आदमी पार्टी में जाना चाहते हैं। तो ये जो भानुमति का कुनबा पंजाब में भारतीय जनता पार्टी ने जोड़ा है वो कब बिखर जाएगा इसका कोई भरोसा नहीं है। लेकिन आज हम लोग तो बात अभी तो कर रहे हैं सुखबीर बादल की। सुखबीर बादल के लिए पॉलिटिकली सरवाइव करना अब दिन पर दिन मुश्किल होता जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी से उनकी पार्टी का फिर से गठबंधन हो पाएगा इसकी संभावनाएं लगभग खत्म हो गई हैं, और बिना किसी गठबंधन के साथी के उनके लिए राजनीतिक रूप से सरवाइव करना बहुत कठिन है। और दूसरा कोई गठबंधन का साथी मिलने वाला नहीं है, न तो आम आदमी पार्टी उनका साथ देने वाली है और न ही कांग्रेस। कांग्रेस का तो सवाल ही नहीं उठता, कांग्रेस और अकाली दल का तो पुराना बैर रहा है। और कोर्ट में खास ये कि उनके जो साले हैं विक्रमजीत सिंह मजीठिया, वो भी अकाल तख्त से तनखैया घोषित हो चुके हैं। और आप देखिए कि उनकी राजनीतिक हैसियत जो तनखैया घोषित होने से पहले थी और आज क्या रह गई है। तो उनका जो है राजनीतिक कद जो बहुत बड़ा नज़र आता था वो बौना नज़र आता है। क्या सुखबीर बादल तनखैया होने के बाद पॉलिटिकली सरवाइव कर पाएंगे? ये एक बड़ा सवाल है। उसी के साथ सवाल है कि क्या पंजाब में शिरोमणि अकाली दल का कोई भविष्य है? कोई ऐसा जनाधार वाला बड़ा नेता दिखाई नहीं दे रहा है जो पार्टी को आगे ले जा सके। जो लोग हैं जिनका थोड़ा बहुत जनाधार है उनमें से ज़्यादातर लोग सुखबीर बादल के खिलाफ हैं। फिर जोर देकर कह रहा हूँ, हो सकता है ये हो जाए, कोई ज़रूरी नहीं। राजनीति में कुछ पता नहीं होता है कब किसका सितारा बदल जाए, कब किसकी किस्मत बदल जाए और कब जो जिसकी अपेक्षा नहीं करता था वो मिल जाए। लेकिन ये सब केवल जो है दिन में सपना देखने जैसी बात है।
क्या अकाली दल एक राजनीतिक दल के रूप में पंजाब की राजनीति में लंबे समय तक बना रह सकता है? जब मैं कह रहा हूं बना रह सकता है तो प्रभावी तरीके से, एक चैलेंजर के रूप में, सत्ता के दावेदार के रूप में। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उसका अस्तित्व खत्म हो जाएगा और कुछ बचेगा नहीं। अकाली दल लंबे समय से, दशकों से सत्ता के चैलेंजर रही है। कांग्रेस पार्टी जब जब सत्ता से बाहर गई तो अकाली दल सत्ता में आई है। सुखबीर बादल के नेतृत्व में पार्टी ऐसा कभी कर सकती है, ये कम से कम आज तो दिखाई नहीं दे रहा है। और आने वाले दिनों में सुखबीर बादल की मुश्किल और बढ़ने वाली है, उनके लिए समस्याएं और बढ़ने वाली हैं, क्योंकि वो अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं। अकाल तख्त पर अगर उनको माफ़ी मिल भी गई तो पद पर बने रहने के कारण उनकी जो प्रतिष्ठा गिरेगी उसको कैसे बचाएंगे? उसका कोई हल सुखबीर बादल के पास अभी तो नज़र नहीं आता। और उनका जनाधार, उनकी पार्टी का जनाधार लगातार सिकुड़ता जा रहा है। तो पंजाब में इस समय प्रमुख प्रतिद्वंदी के रूप में जो दो पार्टियां नज़र आ रही हैं वो है आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पार्टी। भारतीय जनता पार्टी उधार के पैसे से धनवान बनने की कोशिश कर रही है। उसकी ये कोशिश कितने दिन तक चल पाएगी ये कहना बड़ा मुश्किल है। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।